अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी Subscribe करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Divya Prostogrit Tablet के बारे में। इस टैबलेट के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए ये जो प्रोडक्ट है पतंजलि का ही प्रोडक्ट है। अगर आप चाहें तो इसको patanjali prostogrit भी बोल सकते हो। और अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो देखिए ये जो है तीन सौ साठ रुपये में साठ टैबलेट आपको मिलेंगी। तो देखिए प्राइस जो है समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो, तो देखिए इसको कोई भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर या फिर पतंजलि स्टोर से खरीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो, घर बैठे बैठे मंगा सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे मंगा सकते हो और हो सकता है कि आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाए। तो हम इसके इंग्रेडिएंट के बारे में बात करते हैं, इस Prostogrit में क्या क्या है। तो देखिए इसमें है Chandraprabha vati, मंडूर भस्म, Shudhha shilajit, शुद्ध गुग्गुल, Gokhru. तो इस टाइप से इसमें इंग्रेडिएंट हैं जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। अब देखिए इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं तो इसका नाम है Prostogrit, मतलब ये prostate के लिए है। अब prostate एक ग्लैंड होती है जो कि मेल में होती है, आदमी लोगों में, तो ये बढ़ जाती है। तो ये बढ़ जाती है तो हमको बहुत ज़्यादा यूरिन में प्रॉब्लम होती है। अब इसको bph भी बोलते हैं, benign prostatic hyperplasia. अब इसमें होता क्या है prostate में, अगर prostate की ग्लैंड बढ़ जाए तो यूरिन आपको बार बार आएगी या यूरिन में रुकावट आएगी, सही तरीके से यूरिन नहीं हो पाएगी, बूंद बूंद यूरिन आएगी, या फिर यूरिन करते समय जलन होगी, या फिर पूरा आपका जो पेशाब है वो खाली ना होना, या आपको जो पेशाब में कंट्रोल होना चाहिए वो कंट्रोल ना होना। अब भाई ऐसा भी होता है कि हम यूरिन करने गए और यूरिन करने के बाद भी ऐसा लग रहा है कि यूरिन आ रही है। prostate की जो ग्रंथि बढ़ जाए ना, prostate ग्लैंड बढ़ जाए, तो इस प्रकार के यूरिन से रिलेटेड बीमारी हमको होती है। अब देखिए ये जो है एक हार्मोनल चेंजेस के कारण होती है और समय के अनुसार ये ग्लैंड बढ़ती भी जाती है। अब एक हद के बाद बढ़ जाए तो ये प्रॉब्लम होने लगती है। अब उस कंडीशन में जो है ये Prostogrit Tablet आपके लिए काफ़ी अच्छी होती है। अब देखिए उम्र मतलब 50 साल से ऊपर, ज़्यादातर देखा गया है कि जिनकी उम्र 50 से प्लस हो गई है, 50 से ऊपर ये बीमारी होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो देखिए इसके फ़ायदे के बारे में मैंने बता दिया, इस Prostogrit Tablet के क्या क्या फ़ायदे हैं। अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। तो देखिए दो टैबलेट आपको सुबह लेना है, दो टैबलेट आपको शाम को लेना है। और इसको जो कुछ भी खाने के बाद ले सकते हो, चाहे नाश्ता करो या खाना खाओ, उसके 15 से 20 मिनट बाद आप इसको ले सकते हो। और इसको आप हल्के गुनगुने पानी के साथ लें तो बेहतर रहेगा।
अब हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए साइड इफेक्ट इसका कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसको लेना बंद कर सकते हैं और डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब इधर पहले से आप कोई दूसरी मेडिसिन ले रहे हैं जैसे कि एलोपैथी, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं? तो बिल्कुल ले सकते हो, बस थोड़ा सा टाइम का डिफरेंस रखिएगा। मान लीजिए आपने कोई भी एलोपैथी मेडिसिन अभी खाई तो उसके दो घंटे बाद आप इस Prostogrit Tablet को ले सकते हो। अब कब तक लेना है तो डिपेंड करता है कि आपको कितनी प्रॉब्लम है। इसको लंबे समय तक भी लिया जा सकता है या लिया जाता है। अब रिजल्ट के बारे में बात करें कब तक फ़ायदा देखने को मिलेगा, तो देखिए एक से तीन महीना कम से कम आप इसको लेके देखिए, उसके बाद आप देखिएगा कि आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलेगा। या फिर आप सोनोग्राफी जो होती है यूएसजी, उससे भी पता कर सकते हो सोनोग्राफी करा के। अब इधर जो है कुछ मैं एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Prostogrit Tablet लेते हो तो देखिए आपको अल्कोहल नहीं लेना है और ज़्यादा चाय कॉफ़ी ये भी नहीं पीना है। इसके अलावा आपको जो लाइफ स्टाइल है उसको बेटर करना है और आप हेल्दी खाना खाइए और आपका जो है टाइम का ख्याल रखिए, टाइम पर हर काम करिए, टाइम पर नाश्ता करिए, टाइम पर मेडिसिन खाइए, टाइम पे सोइए। और देखिए रात में जो है ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ये यूरिन की, जिनको prostate की बीमारी हो जाए तो, तो रात में आपको करना क्या है कि पानी कम पीना है। जो शाम होती है ना, तो शाम से ही आपको पानी जो है कम कर देना है पीना। ऐसा नहीं है कि पीना ही नहीं है, पीना है लेकिन कम पीना है। तो इससे क्या होगा कि आपको रात में प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं होगी। अब देखिए अगर आप एक्सरसाइज कर सकते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, इसमें एक्सरसाइज करिए, काफ़ी आराम मिलता है। अब देखिए ज़्यादा प्रॉब्लम है ना तो वो केवल इसी टैबलेट से आपकी सॉल्व नहीं होगी। जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है ना तो फिर उनको सर्जरी करानी पड़ती है। अब सर्जरी भी जो है आजकल दूरबीन जो है दूरबीन से होता है, जिसको हम लेज़र बोलते हैं, लेज़र द्वारा ऑपरेशन होता है जो कि काफ़ी ईजिली हो जाता है। अब देखिए जो prostate ग्लैंड का जो नॉर्मल साइज होता है करीब 20 से 25 ग्राम होता है। अगर इससे बढ़ जाए तो फिर जो है हमको प्रॉब्लम होने लगती है और जैसे जैसे बढ़ते रहता है तो हमको प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगती है। तो देखिए आप सही समय पर इलाज करा लीजिए और बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम है तो सर्जरी भी अगर आपको करानी पड़ जाए तो सर्जरी भी करा लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में हो सकता है कि आपको prostate कैंसर हो जाए। तो कैंसर से बचना है तो तुरंत इलाज करवाइए, कोई भी बीमारी हो उसका पहले से इलाज या ट्रीटमेंट कराते रहिए, तो क्या होगा कि आपको आने वाले समय में दिक्कत नहीं होगी। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है इस Prostogrit Tablet को लेकर तो कमेंट द्वारा मुझे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को Subscribe भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.